बरनाला जिले के गाउं सेखा में गुरुद्वारा सहम में पाठ करने जा रहे ग्रंथी का गुरुद्वारा सहम में ही काम करने वाले अन्य सेवादार ने बेरहमी से कतल कर दिया मिली जानकारी के मुताबिक 30 साल पुरानी रंजिश के चलते आरोपी ने ग्रंथी का कतल किया है आरोपी से बचने के लिए ग्रंथी कुलदीब सिंगे रजवाहे में चलांग लगा दी थी परंतो आरोपी ने भी उसके पीछे ही रजवाहे में चलांग लगा दी और अपने हथ्यार से लगभग दस वार किये वही ठाना सदर के SHO जस्विंदर सिंग ने पुलस पार्टी सहित मौके पर पहुँच कर रजवाहे से लाश बरामत कर पोस्ट माटम के लिए बरनाला के सरकारी अस्पताल में भेज दी फिलहाल पुलिस ने आरोपी के खिलाफ कतल का मामला दर्च कर आरोपी को गिरफतार कर लिया है और आगे की कारवाई की जा रही है बरनाला से हलचल के लिए विनोच शर्मा की रिपोर्ट दुवे बिस वटलता उस तो बाद आपका कुल्दीव सिंग दे लड़के दे ब्यान दे फियर हिस्ट करी ति कुल्दीव संग दे डेटर बोड़ी हो वे हमान को बरामत होगी जिदा हुने सी पोस्ट माटम कर रहे हैं ति कुल्दीव स्ग दे लड़के ब्रिंदर शिंग ब्यान देशी अफ़ायर हिस्ट कर लिये अफ़ायर नूमर पचासी इंडरसेक्शन तिनसोगी विस गुर्द रसाय सबीरे दो वजे राल नहीं जा रहे सी गई ते रास्ते दे बिच्चों ने केर के बार से बुट से मारे हो दे ते शूवे चेहरता जी दलवारा सेंगे और पपूला सेंगे कोई पराणी रंज स्वी दसे यारी मैंनोंने साव चाहिए यह वनू बात बात सजा होनी चाहिए यह हंडे आये तो ब्रामद हुए यह सूवे दे बिच्चों